urvashi rautela ने साल 2013 में अपने से 37 साल बड़े सुपरस्टार सनी देओल के साथ बॉलीवुड में डेब्यू किया था। उर्वशी की सनी देओल के साथ आई film Singh Saab the great release हुई थी, लेकिन ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर औंधे मुंह गिरी। गदर फिल्म के डायरेक्टर अनिल शर्मा ने इस फिल्म को डायरेक्ट किया था। 42 करोड़ रुपयों के बजट से बनी इस फिल्म ने महज 32 करोड़ रुपए की कमाई की थी। इस फिल्म के बाद प्रोड्यूसर को 10 करोड़ का सीधा घाटा लग गया था। सिंह साहब द ग्रेट के फ्लॉप होने के साथ urvashi rautela का डेब्यू बिगड़ गया। हालांकि उर्वशी ने भी फिल्म फ्लॉप होने पर हार नहीं मानी और ग्लैमर की दुनिया में धूम मचाती रही। 10 साल के कैरियर में urvashi rautela ने 25 से ज्यादा फिल्में और म्यूजिक वीडियो कर लिए हैं, लेकिन 10 साल में उर्वशी की किस्मत में एक भी हिट फिल्म नहीं आई। उर्वशी की सारी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही। urvashi rautela ने डेब्यू फिल्म के बाद हनी सिंह का म्यूजिक वीडियो लव डोज किया था। इस वीडियो ने उर्वशी को उनकी डेब्यू फिल्म से ज्यादा शोहरत दिलाई, लेकिन इसके बाद उर्वशी के हाथ एक और फिल्म लगी। साल 2014 में रिलीज हुई फिल्म भाग जॉनी में उर्वशी ने एक किरदार निभाया, लेकिन ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई। इसके बाद 2015 में उर्वशी ने मिस्टर ऐरावता और सनम रे जैसी फिल्मों में काम किया। लव स्टोरीज में उर्वशी की अदाओं का जादू फीका रहा और बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिट गई। लगातार फ्लॉप फिल्में देने के बाद उर्वशी ने अपने कैरियर के ग्राफ में रंग भरने का फैसला किया और साल 2016 में ग्रेट ग्रैंड मस्ती जैसी एक ग्रेट फिल्म भी की, लेकिन ये फिल्म भी उर्वशी के कैरियर को रफ्तार नहीं दे पाई। इसके बाद 2017 में काबिल, 2018 में हेट स्टोरी और 2019 में पागलपंती जैसी फिल्मों में काम किया, लेकिन उर्वशी का कैरियर हर प्रयास को पीछे छोड़ जमीन पर धरा रहा। हालांकि फिल्मों में कोई खास मुकाम हासिल नहीं होने के बाद भी उर्वशी ने आइटम गानों में अपने डांस मूव से लोगों के बीच अपना नाम जमाना शुरू कर दिया। उर्वशी ने कई फिल्मों में आइटम songs किए और खूब तालियां बटोरी। बॉक्स ऑफिस पर असफल होने के बाद भी उर्वशी ने अपनी स्टारडम को चमका लिया, लेकिन एक कथित अफेयर ने urvashi rautela के लिए स्टारडम की एक नई जमीन तैयार कर दी। एक इंटरव्यू देने पहुंची urvashi rautela ने शो के होस्ट फरीदून शहरयार के साथ बातचीत में बताया कि मिस्टर आरपी मुझसे मिलने दिल्ली आए थे, लेकिन मैं होटल के कमरे में सो गई। वो करीब 10 घंटे तक इंतजार करते रहे, इसके बाद वो चले गए। मिस्टर आरपी के नाम से टीम इंडिया के क्रिकेटर rishabh pant भी जाने जाते हैं। इस इंटरव्यू के बाद rishabh pant और उर्वशी के रिलेशनशिप की खबरों ने जोर पकड़ लिया। हालांकि बाद में उर्वशी ने इस इंटरव्यू को क्लियर किया। उन्होंने कहा कि मैं अपने को स्टार राम पोथिनेनी के बारे में बात कर रही थी। लोगों ने इसे गलत समझा, लेकिन urvashi rautela के क्लियर करने को काफी देर हो चुकी थी। सोशल मीडिया पर दोनों के अफेयर की खबरें फैल चुकी थी। rishabh pant के फैंस भी उन्हें भाभी कहकर बुलाने लगे थे। हालांकि बाद में उर्वशी को काफी ट्रोलिंग का भी सामना करना पड़ा था। urvashi rautela एशिया कप के दौरान मैच देखने गई, जिसमें rishabh pant भी खेल रहे थे। इन्हीं खबरों के बीच उर्वशी को भी काफी स्टारडम मिली। लोगों ने उन्हें rishabh pant की कथित गर्लफ्रेंड के तौर पर काफी समय तक समझा। हालांकि बाद में दोनों ने अपने रिश्ते को लेकर खुलकर बात की और साफ इनकार किया। लेकिन 10 साल के कैरियर में एक भी हिट न दे पाने वाली urvashi rautela को इस कथित अफेयर ने काफी पहचान दिलाई। urvashi rautela और rishabh pant के नाम आज भी सोशल मीडिया पर खूब जोड़े जाते हैं, लेकिन दोनों ने अपने रिश्ते को लेकर साफ मना किया है। अब urvashi rautela के खाते में 3 अपकमिंग प्रोजेक्ट है। उर्वशी जल्द ही जेब्रा फिल्म में नजर आने वाली है। इसके साथ ही ब्लैक रोज और नॉट योर बेबी फिल्मों में भी उर्वशी के काम करने की खबरें हैं। हालांकि इन प्रोजेक्ट्स की अभी तक आधिकारिक घोषणा नहीं की गई है। आई होप फ्रेंड आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी। Bollywood के इसी प्रकार के मजेदार और मनोरंजक किस्से सुनने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.